हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय कुमार पटेल आप सभी का मेरे चैनल victory with patel में स्वागत करता हूं। आज हम लोग बिलासपुर ज़िले के बारे में विस्तृत अध्ययन मैप के थ्रू करेंगे ताकि हमें चीज़ों को लंबे समय तक मेमोराइज करने में आसानी हो। तो आइए देखते हैं बिलासपुर ज़िला। बिलासपुर ज़िले की अगर गठन की बात करें तो बिलासपुर ज़िले का गठन हुआ था अठारह सौ इकसठ में। वर्ष अठारह सौ इकसठ में गठन की अगर बात करें तो वर्ष अठारह सौ इकसठ में बिलासपुर ज़िले का गठन हुआ था। इससे पहले बिलासपुर ब्रिटिश प्रांत का हिस्सा था। इससे पहले बिलासपुर ब्रिटिश प्रांत का हिस्सा था। ब्रिटिश प्रांत का हिस्सा था। इससे पहले बिलासपुर जिला ब्रिटिश प्रांत का हिस्सा था। साथ ही साथ अगर बात करें जिला मुख्यालय की, जिला मुख्यालय की, तो बिलासपुर जिले का मुख्यालय बिलासपुर ही है। बिलासपुर जिले का जिला मुख्यालय बिलासपुर ही है। साथ ही साथ देखें तो बिलासपुर जिले अपने समीपवर्ती जिले, समीपवर्ती अगर जिलों की अगर बात करें, बिलासपुर के समीपवर्ती अगर जिलों की बात करें तो बिलासपुर अपने समीपवर्ती गौरेला पेंड्रा मरवाही, गौरेला पेंड्रा मरवाही, साथ ही साथ कोरबा, जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा। समीपवर्ती अगर जिलों की सीमा रेखा को स्पर्श करने की बात करें तो बिलासपुर अपने समीपवर्ती गौरेला पेंड्रा मरवाही, कोरबा, जांजगीर चांपा, बलौदा बाजार, बलौदा बाजार और साथ ही साथ मुंगेली की सीमा रेखा को स्पर्श करती है। अगर समीपवर्ती जिलों की बात करें तो बिलासपुर अपने समीपवर्ती गौरेला पेंड्रा मरवाही, जो कि हाल ही में बिलासपुर जिले से अलग होकर एक जिले के स्वरूप में आया है, साथ ही साथ कोरबा, जांजगीर चांपा, बलौदा बाजार और मुंगेली की सीमा रेखा को स्पर्श करती है। वहीं अगर समीपवर्ती राज्य की बात करें, समीपवर्ती राज्य की बात करें तो बिलासपुर अपने समीपवर्ती किसी भी राज्यों की सीमा रेखा को स्पर्श नहीं करती है। मीन्स यह एक भू आवेष्टित एक भू आवेष्टित जिला है। छत्तीसगढ़ के संदर्भ में बात करें तो 2020 की स्थिति में भू आवेष्टित जिलों की संख्या 10 है।
गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला बनने से पहले बिलासपुर अपने समीपवर्ती मध्य प्रदेश राज्य की सीमा रेखा को स्पर्श करती थी। जैसे ही गौरेला पेंड्रा मरवाही बिलासपुर से अलग होकर एक जिले के स्वरूप में आया है, बिलासपुर एक भू आवेष्टित जिले में कन्वर्ट हो चुका है। इस तरह से बिलासपुर जिला एक भू आवेष्टित जिला है क्योंकि अपने समीपवर्ती किसी भी राज्यों की सीमा रेखा को स्पर्श नहीं करती। साथ ही साथ विधानसभा क्षेत्र की अगर बात करें, साथ ही साथ विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो बिलासपुर क्षेत्र में अभी की स्थिति में छह विधानसभा क्षेत्र हैं। अभी की स्थिति में छह विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें से देखें तो कोटा, तखतपुर, कोटा, तखतपुर, बिलासपुर, बिल्हा, मरवाही, बिल्हा सॉरी मरवाही अब अलग हो चुका है, मस्तूरी और बेलतरा। इस तरह से देखें तो अभी की स्थिति में बिलासपुर जिले में छह विधानसभा क्षेत्र आते हैं, जिसमें से मस्तूरी एससी विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अभी की स्थिति में छह विधानसभा क्षेत्र है। साथ ही साथ अगर लोकसभा क्षेत्र की अगर बात करें, साथ ही साथ लोकसभा क्षेत्र की बात करें, लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो बिलासपुर, बिलासपुर एक लोकसभा क्षेत्र भी है, जहां से अभी सांसद अरुण साव हैं, अरुण साव हैं। माननीय श्री अरुण साव बिलासपुर क्षेत्र से अभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, एमपी हैं, सांसद हैं बिलासपुर से। छत्तीसगढ़ के संदर्भ में बात करें तो छत्तीसगढ़ में कुल ग्यारह लोकसभा क्षेत्र है, जिसमें से बिलासपुर अभी अरुण साव यहाँ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। इस तरह से हमने देखा कि बिलासपुर जिले का गठन अठारह सौ इकसठ में हुआ। इससे पहले ब्रिटिश प्रांत का हिस्सा था। जिला मुख्यालय की बात करें तो बिलासपुर, समीपवर्ती जिलों की अगर बात करें तो बिलासपुर अपने समीपवर्ती गौरेला पेंड्रा मरवाही, कोरबा, जांजगीर चांपा, बलौदाबाजार और मुंगेली की सीमा रेखा को स्पर्श करती है। साथ ही साथ समीपवर्ती राज्य देखें तो किसी भी राज्य की सीमा रेखा को स्पर्श नहीं करती। इस तरह से बिलासपुर जिला एक भू आवेष्टित जिला है। आगे अगर देखें तो बिलासपुर बिलासाबाई केवटीन माना जाता है कि बिलासाबाई केवटीन के नाम पे ही, बिलासाबाई केवटीन के नाम पे ही बिलासाबाई केवटीन के नाम पे ही बिलासपुर ज़िले का नाम पड़ा और बिलासपुर को बसाने का श्रेय भी, बसाने का श्रेय भी, श्रेय भी बिलासाबाई केवटीन को जाता है। इस तरह से बिलासाबाई केवटीन के नाम पे बिलासपुर ज़िले का नाम पड़ा। आगे देखें तो बिलासपुर अरपा नदी के तट पर स्थित है। बिलासपुर अरपा नदी के तट पर स्थित है। अगर देखें तो बिलासपुर अरपा नदी के तट पर स्थित है और साथ ही साथ बिलासपुर ज़िले को न्यायधानी, छत्तीसगढ़ का न्यायधानी के नाम से भी जाना जाता है। बिलासपुर को छत्तीसगढ़ का न्यायधानी के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरह से हमने बेसिक चीज़ों को, जो कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, उन तथ्यों को हमने देखा। आइए बिलासपुर को और विस्तृत अध्ययन करने के लिए हम लोग मैप के थ्रू बिलासपुर ज़िले को अध्ययन करेंगे। बिलासपुर ज़िले का मैप अगर बनाने की कोशिश करें तो कुछ इस तरह से बिलासपुर ज़िले को हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कुछ इस तरह से बिलासपुर ज़िले को हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिसमें अगर बात करें तो बिलासपुर ज़िले से, बिलासपुर ज़िले से नेशनल हाईवे अगर हम लोग देखेंगे तो कुछ इस तरह से हम लोग नेशनल हाईवे देखते हैं। यहाँ से ये हमारा नेशनल हाईवे है वन थर्टी ए, जिसकी लंबाई की बात करें तो 105 किलोमीटर। उसी तरह बात करें तो ये नेशनल हाईवे 130 है, जिसकी लंबाई की बात करें तो दो सौ बयानवे किलोमीटर। और साथ ही साथ इसकी अगर बात करें तो नेशनल हाईवे है 49, लंबाई की बात करें तो एक सौ छियानवे दशमलव छः किलोमीटर। यही हमारा नेशनल हाईवे 130 है जो अंबिकापुर ज़िले तक चले जाएगी। नेशनल हाईवे 49 रायगढ़ ज़िले, 130 देखें तो मुंगेली ज़िला, और ये हमारा आ ही रहा है बिलासपुर सिमगा से बलौदा बाजार से। आगे देखें तो हमें अब नाम जगहों को अगर हम लोग इंडिकेट करना चाहें तो कई जगह हाईवे के अगल बगल मिलेगा, मगर हम लोग उसको स्टडी पॉइंट व्यू से, ताकि हम उन चीज़ों को लंबे समय तक याद रहे, इसलिए हम उन जगहों को कहाँ पे ले आएंगे, नेशनल हाईवे पे ला के याद करने की कोशिश करेंगे। तो अगर देखें तो ताला गांव, ताला, ताला गांव मिलेगा हमें, बिल्हा मिलेगा, ताला गांव, बिल्हा, हिर्री, बोदरी, सिरगिट्टी, तिफरा, बिलासपुर। आगे चले जाएं तो लाल खदान, आगे अगर देखें तो लाल खदान, सिलपहरी, सिलपहरी नामों को कुछ इस तरह से लिख लें इधर, सिलपहरी, दगोरी और मस्तूरी। सिलपहरी, दगोरी, मस्तूरी। मस्तूरी से अगर नीचे चले जाएं तो हमें मिलेगा मल्हार, मल्हार, चिल्हाटी और बूढ़ी खार। इन नामों को हम लोग अच्छे से याद कर लेंगे ताकि इनसे जुड़े जुड़े हुए तथ्यों को याद करने में हमें बहुत ही आसानी होगी। तो सबसे पहले हम लोग इन नामों को याद करेंगे और इनसे जुड़े रिलेटेड फैक्ट्स को हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। आगे चले जाएं तो हमें मिलेगा रतनपुर, रतनपुर। यहाँ पे देखें तो लुथरा, सीपत, कोटा, बेलतरा इधर ही मिल जाएगा हमें, ले लें इसको बेलतरा। इसमें आगे बढ़ें तो कानन पेंडारी, तखतपुर। इस तरह से हमने जगहों को, महत्वपूर्ण जगहों को हमने बिलासपुर ज़िले में इंडिकेट किया हुआ है। साथ ही साथ अगर देखें तो यहाँ से नदियों को देखें तो मुंगेली से हमने देखा ही था, सिहावल सागर लोरमी के पठार से एक नदी थी, लीलागर नदी। यहीं से अगर देखें तो महानदी भी है, शिवनाथ नदी, सॉरी ये शिवनाथ नदी और ये मनियारी नदी, लीलागर नहीं मनियारी नदी। इसी तरह देखें तो मल्हार तट एक नदी के तट पे स्थित है, लीलागर नदी। लीलागर नदी ये हमारा है लीलागर नदी, लीलागर नदी, लीलागर नदी। इसी में बात करें तो यहाँ से एक छोटी सी नदी निकलती है जिसका नाम है छोटी नर्मदा, छोटी नर्मदा, जो कि किसकी सहायक नदी है? मनियारी नदी की सहायक नदी है। इस तरह से एक नदी और देखें हम लोग तो खोंगरी खोंगसड़ा की पहाड़ी पेंड्रा तहसील से अरपा नदी, अरपा नदी देखें तो शिवनाथ नदी की सहायक नदी है अरपा नदी, जो कि अब गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में उद्गम है पेंड्रा तहसील से। इससे पहले बिलासपुर का ही हिस्सा था, अब ये गौरेला पेंड्रा मरवाही में है उसका उद्गम। तो अरपा नदी, नदियों को अगर देखें हम लोग तो मनियारी नदी, छोटी नर्मदा, अरपा नदी और लीलागर नदी जो कि शिवनाथ नदी में आके मिल रही हैं। इस तरह से हमने नदियों को देखा। आइए एक बार जगहों को हम लोग फिर से याद करने की कोशिश करें, जिसमें प्रमुख रूप से देखेंगे हम लोग ताला गांव, बिल्हा, हिर्री, बोदरी, सिरगिट्टी, तिफरा, बिलासपुर। आगे चले जाएं तो लाल खदान, सिलपहरी, दगोरी, मस्तूरी, मल्हार, चिल्हाटी, बूढ़ी खार। उसी तरह से सीपत, लुथरा शरीफ, रतनपुर, बेलतरा। और यहीं पे देखेंगे तो अरपा नदी की एक सहायक नदी है खारंग नदी, एक नदी है खारंग नदी। इसी खारंग नदी पे अगर बात करें हम लोग तो खूंटाघाट डैम है, भैंसाझर परियोजना है अरपा नदी पे। ये हमारा खूंटाघाट है, खूंटाघाट डैम है और ये भैंसाझर परियोजना है, भैंसाझर। इस तरह से हमने जगहों को देखा और आशा है कि इन जगहों को आप अच्छी तरह से याद करेंगे साथ ही साथ, जिससे आपको चीज़ों को याद करने में आसानी होगी। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग वन बाय वन चीज़ों को डील करते चले जाएंगे, जिसमें सबसे पहले अगर बात करें तो ताला गांव, ताला गांव। और इससे पहले भी अगर हम लोग देखना चाहें तो हम नेशनल हाईवे अगर देखते हैं तो हम लोग नेशनल हाईवे 130 पहले ही मुंगेली ज़िला में हम लोग देख चुके हैं, लंबाई 105 किलोमीटर। नेशनल हाईवे वन, 130 है दो सौ बयानवे किलोमीटर। और नेशनल हाईवे 49 से हम लोग भली भांति परिचित हैं क्योंकि हमने इसको रायगढ़ ज़िले में भी देखा और आगे भी हम लोग इसको जांजगीर चांपा ज़िले में भी हमने देखा है और साथ ही साथ अभी बिलासपुर ज़िले में भी देख रहे हैं। लंबाई की बात करें तो एक सौ छियानवे दशमलव छः किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो आइए देखते हैं ताला गांव। ताला गांव एक पुरातत्विक और ऐतिहासिक स्थल भी है। यह अमेरी कापा ताला गांव के नाम से भी जाना जाता है। अमेरी कांपा, अमेरी कांपा ताला गांव, अमेरी कांपा ताला गांव के नाम से भी यह जाना जाता है। ताला गांव मनियारी नदी के तट पर स्थित है। ताला गांव मनियारी नदी के तट पर स्थित है।
मनियारी नदी के तट पे स्थित ताला गांव है। यहीं पे बात करें तो ताला गांव में ही रुद्र शिव की प्रतिमा है। रुद्र शिव की अष्टमुखी, अष्टमुखी रुद्र शिव की अष्टमुखी प्रतिमा है। रुद्र शिव की अष्टमुखी प्रतिमा है। और यह माना जाता है कि यह अष्टमुखी प्रतिमा रुद्र शिव के, रुद्र शिव की ग्यारह जीवों के, ग्यारह जीवों के विभिन्न अंगों से, ग्यारह जीवों के विभिन्न अंगों से मिलके बनी हुई है, विभिन्न अंगों से मिलके बलुआ पत्थर की बनी हुई है। तो इस तरह से हमने देखा कि ताला गांव में अमेरिकापा ताला गांव के नाम से भी जाना जाता है। मनियारी नदी के तट पे स्थित है। यहाँ पे रुद्र शिव की अष्टमुखी प्रतिमा है जो कि ग्यारह जीवों के विभिन्न अंगों से निर्मित है, जो ग्यारह जीवों के विभिन्न अंगों से निर्मित है। ये सारी चीज़ें ही बहुत ही महत्वपूर्ण हैं जो कई बार फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जामों में, तो इन सारी चीज़ों को आप याद करते चलिए। साथ ही साथ देखें तो ताला गांव में ही, ताला गांव में ही देवरानी जेठानी का मंदिर है। ताला गांव में ही देवरानी जेठानी का मंदिर है, देवरानी जेठानी का मंदिर है। और छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन मंदिरों में इनका नाम आता है। छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन मंदिरों की अगर बात करें तो देवरानी जेठानी का मंदिर ही आता है प्राचीन मंदिरों में। यह एक शिव मंदिर है, यह एक शिव मंदिर है जो कि अभी खंडित अवस्था में है और बलुआ पत्थर से निर्मित है। यह खंडित अवस्था में दो रानी, देवरानी और जेठानी, ये रानियाँ थीं जिनके द्वारा यहाँ पे बनाए गए मंदिर एक्चुअल में एक शिव मंदिर था, अभी खंडित अवस्था में है और यह बलुआ पत्थर से निर्मित था, बलुआ पत्थर से निर्मित था। और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात कि देवरानी जेठानी मंदिर छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन मंदिरों में इनका नाम आता है। कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन मंदिर कौन सा है, तो देवरानी जेठानी का मंदिर सबसे प्राचीन मंदिर है। तो इस तरह से आगे अगर देखें तो हमें एक जगह मिलेगा बिल्हा। आगे अगर जगह देखें तो बिल्हा, अगर जगह देखें तो बिल्हा छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकास खंड है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकास खंड है, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकास खंड है बिल्हा।
इस तरह से आगे बढ़ेंगे हम लोग तो हिर्री अगर देखें तो ये औद्योगिक एक खनिज की दृष्टि से यहाँ पे डोलोमाइट पाया जाता है हिर्री में। खनिज में हम लोग अलग से देखेंगे इन जगहों को जिनमें हिर्री की अगर बात करें तो हिर्री से हमें डोलोमाइट की प्राप्ति होती है। तो हमने <clears throat> देखा बेसिक तथ्यों को हमने बिलासपुर के बारे में जाना और साथ ही साथ हमने मैप के थ्रू बिलासपुर के महत्वपूर्ण जगहों को हमने मेमोराइज़ किया। और आगे हम लोग देख ही रहे हैं ताला गांव, देवरानी जेठानी, बिल्हा। तो छत्तीसगढ़ के पार्ट वन में हम लोग अभी बिलासपुर ज़िले में यही देख रहे हैं। हम पार्ट टू में इनके अन्य तथ्यों को, अन्य पहलुओं के बारे में हम लोग विस्तृत डिस्कशन करेंगे। तो अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे हैं और यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ इसी तरह के अपडेट्स अगर आप चाहते हैं तो victory with patel मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.